कर दो कर चुके हैं और हैदराबाद ने आज वह कर दिया है जो अभी तक हैदराबाद अपना IPL दो आज अपना IPL 24 में दूसरा मैश हा रही है अब तक अब बात करेंगे पूरे मैंच की लेकिन फर्स फॉल फर्स थिंग भुवनेश्वर कुमार दे मैं बिद न्यू बॉल्ड बॉल इंद देटोगर बुझे लग रहा है आज ज्यादर प्लेशन की बात करिए चैप संदीब शर्मा के बात करिए चैप रियान पराक की बात करिए जिनको जिनको इंक्लूट नहीं करा गया है वो हर प्लेयर परफॉर्म कर रहा है और मुझे लग रहा है यही कल भी होने वाले है रिक को से जादा ही अपना वो दिखाने वाले चल्वा है बट आज के मैस की बात करें तो बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव बातिंग लेके गए नॉट आउट गए और जिस तरीके से मुझे लग रहा है पार्टनर्शिप युर्की क्लासें बिसात रही और भी सी उस वज़े सी संदाइजस हैदराबाद का स्कोर इस तरीके से पहुंच पाया है कि आप दोस्तों एकरन मना पाए जबकि आपके फावर फिले म ने अविश शर्मा का उट किया, संदीब शर्मा ने अनमोर प्रिक सिंग का उट किया, पावर फ्ले में ये दोनों विकेट गिरे जदियल दी और से इस पे दो था पावर फ्ले का स्कोर, उसके बाद 58 रन ट्रेविस हैड ने जरूर बनाया, लेकिन वो उस अंदाज से नही पर बे आके 42 बाल, 63 रन, 180 का स्ट्राइक रेट कहीना ज़ी टीम को एक रिस्पेक्टेबल टोटल तक ले जाने में बहुत बड़ा योगदा उनका था, बाद में हैंरिक क्लासन, 19 बाल, 42 रन, जिसके लिए जाने जाते है, 221 का स्ट्राइक रेट, 36, 34 और हैजरावाद को र जादा रन्स का सीट निके, 9 एकॉनमी मातरूं की चहल, जिनको लिया गया है, बतलब शेवन दूवे को ले लिजी, आर्दिक पाइंडे को लिए, इस पी जैसवाल को गरा मटाले, जिनके भी हम बात करेंगे, अभी तक सब प्रॉपर ही फ्लॉप रहे है, ट्रेंट जो विकेट का सिल्सिला था, आज भी वो नहीं बना, अश्विन 4.36 नौ का एकॉनमी, आवेच खान 4.49 दो विकेट लिये, वल्लकब में ये भी जा रहे है, रिजर्व में, तो एकॉनमी 10 के आसपास काया, 4.49 ने इनोंने खाया, संदीप शर्मा 4.31 विकेट, अगें संदी विल भी ईजी चेस और राजस्थान, वो चीज कहीने के दिखाई भी जरूर, वापस वही, हमारे स्विंग पिंग, स्विंग के राज कुमार, जो हमारे प्रुबनेश्च नौ कुमार ने पहले ही ओवर में, पहले जॉस बटलर, उसके बाद संजू सैंसन को वो जो टॉप नटराजर ने बाद में जरूर इनको आउट किया, 167 का स्राइक रेट, और रियान पराग, 49 बॉल में, 177 का स्राइक रेट, आज मतलब दोनों टीम की चार्ड नंबर है, उन्होंने अपनी जो पोजीशन है, उसको वापस से बुनाया इस टीम में, स्रिमन हिटमायर, अगे नटराजर ने लिए, वहाँ से मुझे लग रहा है काफी हत्तक मैट पलट गया था, उस वज़े से काफी हत्तक तक अगर एंड की विकेट किर रहे हैं आपके लगाता है, तो वह चीज़ प्रेशर सामने ले टीम पर आता है, और वही चीज़ भी, बात करें इस तरीके से उ क्योंकि ओवर्सीज प्लेयर है, कप्तान भी है, तो जो मुश्किल चीज़ है, वह करने को देख रहा है भी नहीं, देख रहे हैं कि मैं भाई, मैं इतना महंगा बिका हूँ, मैं इसको टीम में खरीदा है, मैं वल्लकप जितके आदो मैं आसान आजान ओवर डालके, एकॉन प्लेश्ट कुमार चार ओवर एक्तालिस रहन, मार्को यांसन चार में चावज़वालेज, पैट कमिंश चार में चौतिर दू विकेट, वह निस्वा ओवर भी जिसमें साथी रन दिये, शिरिफ नतराजन चार में पैथिस दू विकेट, उनादकर दू में तेईस, दो रन चाहिए, और वो LBW, वो प्रॉपर जिस तरीके से फिल्ड सेट अप करी थी, कि लॉंग ओफ है, लॉंग ओनर मिट विकेट है, कि पता यह चीज़ क्लियर थी कहीं न कहीं कि यह और कराने वाला है, बॉल विकेट में ही आएगी, रोगन पावल कहीं न कहीं चीज को पर लिकप स्कॉड में रही है, वो अपना प्रूफ करने के लिए परफॉमेंस और अच्छी देखना हो लेगी, देखें वो इसी बात में एक बार हम बात करें किस तरीके से है, पॉइंट स्टीबल जो है, वो हमारा यहां पर दिख रहा है, तो दस मैच में आठ जीतों के स पंजाब भी, अभी भी तो कह सकते है, चलिए चौदा, सोलर पॉइंट के लिए तो अभी पंजाब भी ओन है, गुजराद भी ऐसे करके सारे मैच जीते हैं, वही कहानी वापस कल की की, मुंबई वैंग्रॉट सारे मैच जीतना बहुत मुश्किल है, मुझे लग रहा है, पंजाब, जीती, माई, आर्सेबी के जाए चांसे हैं, यह था आज के मैच का हाल, कल भी एक बड़ा मैच है, डेली और मुंबई के बीच में, कल के क्यार और मुंबई के बीच में, तो एक और जो बहुत ही पुरानी राइवल्री, एक और टसल है, उस पर दिपने मिलेगा के क्यार, वो चाहेगी कि टॉप टू में ही फिनिश करें, जहां पर अभी जैसे भी दूसरे पाइदान पर बैटी हुई है, वहाँ पे जरूर मुंबई चाहेगी कि वो, क्योंकि उनकी पार्टी अब खुद खराग हो गई है, तो वो जो दूसरी टीम है, के क्यार, उनकी थे संडाइस हैजरावाण.